अगर आप एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं और बहुत सारा टाइम आपको लग रहा है आपका वेस्ट हो गया है और आपके पास समय कम है, तो ये वीडियो आपको जरूर देखना चाहिए। और अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो डू सब्सक्राइब माय चैनल। दोस्तों, बहुत सारे लोग अब कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं एंड बच्चे एग्जाम की तैयारी में लगे हैं, टेंथ, ट्वेल्थ और जो भी जिस भी क्लास में है। मैं आपको तीन ऐसे मंत्र देना चाहता हूं कि जिससे आपको अपने एग्जाम में बहुत मदद मिलेगी। नंबर वन, माइंड को कभी भी यह मत बोलिए कि मुझे ये याद नहीं होगा या फिर इसको याद करने के लिए बहुत टाइम चाहिए, क्योंकि जो आप माइंड को कहते हैं वो वैसे ही फिर फंक्शन करने लगता है। अगर आपने ये कह दिया कि ये याद नहीं होगा तो फिर माइंड को आपने प्रोग्राम ही नेगेटिव कर दिया, तो फिर याद कैसे करेगा। तो अपने आप को बोलना शुरू करिए कि मैं एक बार पढ़ता हूं और मुझे याद हो जाता है, मैं एक बार पढ़ता हूं और मुझे याद हो जाता है। जो मैंने पढ़ा मुझे याद हो रहा है, जो मैंने पढ़ा वो मैंने मुझे याद हो रहा है। ये एक मिरेकल है। This is only science of believing, science of belief, क्योंकि जो आप अपने से कहते हैं, मानते हैं, वो आपके लिए सत्य है, ट्रू है, और माइंड वो करके देता है। नंबर टू, हम कई बार क्या करते हैं कि पूरा दिन लगा देंगे लेकिन कुछ चैप्टर्स नहीं पढ़ पाएंगे। जो हमारा टारगेट है पढ़ने का, पहले तो बनाया नहीं होता और बनाया है तो फिर वो अचीव नहीं होता। तो पहले आप प्रॉपरली अपना एक टारगेट बनाएं, पूरे दिन का एक रिचुअल बनाएं, पूरे दिन का एक कैलेंडर बनाएं, प्लानिंग बनाएं, and be focus, be concentrate, concentration पे ध्यान दीजिए आप। अगर मान लो आपको लग रहा है कि 45 मिनट्स तक आप किसी चीज को बहुत अच्छी तरह से देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं, तो 45 मिनट्स तक ही पढ़िए और then take 5 minutes break, थोड़ा सा दूर होकर उसको वापस याद करिए एंड फिर देखिए आपको कितना याद हुआ है। क्योंकि जो भी आप कंसंट्रेशन और फोकस होके पढ़ेंगे वो आपको बिल्कुल याद हो जाएगा। तो वो पॉसिबिलिटी है कि वो आपका कंसंट्रेशन का टाइम 40 मिनट हो, 50 मिनट हो, 1 घंटा हो, लेकिन वो कंटिन्यूअस मत करिए कि 5-6 घंटे या 4 घंटे 3 घंटे लगातार पढ़े जा रहे हैं और फिर कुछ पता नहीं चल रहा। एंड अब मैं आपको एक गुरु मंत्र दे रहा हूं जो ज्यादातर बच्चे गलती करते हैं। जब भी कोई मेरे से counseling पूछता है तो वो ये कहते हैं कि कुछ ऐसा ट्रिक बताओ कि मुझे याद होना शुरू हो जाए, कुछ ऐसा करिए कि मेरे एग्जाम की तैयारी हो रही, होनी शुरू हो जाए। और ये सोचते हुए कुछ ऐसा मिरेकल मिल जाए, कुछ ऐसा मंत्रा मिल जाए, वो सप्ते, महीने, क्वार्टर और टाइम निकलता जाएगा। और जितना वो टाइम निकलेगा उतना ही स्ट्रेस और बढ़ेगा, उतना ही जैसे कहते हैं पैर फूल गए, उतना ही आपको और मुश्किल आएगी। सो गुरु मंत्रा ये है दोस्तों कि put your worry time into study time. बिल्कुल टाइम वेस्ट मत करिए।
जितना भी टाइम है अभी राइट नाउ अभी से तैयारी करना शुरू कर दीजिए। अगर आपने एक चैप्टर पढ़ लिया तो एक चैप्टर कम हो गया ना, दो पढ़ ली तो दो कम हो गए। Put your worry time into study time. Worry time अगर आपने जितना लगाया, आपका माइंड आपको और स्ट्रेस में लाएगा और, और याद नहीं होगा। इसका मतलब आप उल्टा कर रहे हैं, अपने आप को हार्म कर रहे हैं then good. And put your worry time into study time, you will get that miraculous results and you will enjoy those results जिसकी आप कल्पना करते हैं। दोस्तों इन तीन चीजों को सिंपल बिना दिमाग लगाए अप्लाई करना शुरू कर दीजिए। बिलीफ, अपने आप से बोलिए, you have the capabilities, you have the abilities, you have the resources कि जिस चीज को आप एक बार देखते हैं आपको याद हो जाती है। मैंने भी दोस्तों इसको प्रैक्टिस किया कि जब मैंने मोबाइल नंबर्स को याद करना शुरू किया तो मेरे से 5, 10, 1 मिनट में याद होने शुरू हो गए, क्योंकि मैंने अपने माइंड को बोला कि मुझे याद हो जाता है, मैं याद कर रहा हूं, तो बस वैसे ही चेंज आने लगा। ऑफ कोर्स उससे कुछ टेक्निक्स भी हैं, concentration से फोकस होकर करिए। एंड तीसरा गुरु मंत्रा, best of best, put your worry time into study time and you will enjoy the best results. Thank you.